नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel K N C KUSUM NET classes में। साथियों, यदि आप हमारे साथ लगातार बने हुए होंगे तो आपको पता होगा कि पिछले एपिसोड में यानी एपिसोड वन में हमने आपसे बात किया था stone age के बारे में, जिसमें मुख्य तौर पे हमने चर्चा की थी stone age में पाए जाने वाले टूल्स के बारे में। उसके बाद हमने बात किया था stone age में सोसाइटी कैसा था, क्या वह सोसाइटी कृषि पर आधारित था या पशुपालन पर आधारित था। तो पढ़ाई के दौरान, पढ़ाई के उपरांत हमें पता चला कि जो stone age का सोसाइटी है वह सोसाइटी कंप्लीट रूप से पशुपालन पर आधारित था। उस समय एग्रीकल्चर का विकास नहीं हुआ था और लोग अपने जीवन का क्रियाकलाप जानवरों को मार कर कर रहे थे, वही उनका मुख्य भोजन था और मुख्य तौर पर वो लोग जानवरों पर ही निर्भर थे। इन तमाम ये तमाम सारी चीज़ें हम लोग उस चैप्टर से सीखे थे। आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं ह्यूमन इवोल्यूशन के बारे में, जिसमें मानवीय विकास के बारे में पढ़ेंगे कि मानव का विकास कैसे हुआ, कैसे उनका सफ़र Ramapithecus से शुरू होता है और वो सीधा पहुंचते हैं Homo Sapiens की तरफ। तो उसके बीच में इस क्रमिक विकास के दौरान कौन-कौन से प्रक्रिया से उनको गुजरना पड़ा और कौन-कौन तरह के कितने-कितने तरीके के मानव आए, उन सारे के बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आप Ugc Net की तैयारी कर रहे हैं तो आप एक बार सिलेबस को देख लें। और सिलेबस में जब आप देखोगे तो सबसे पहले आपको मिलेगा कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, कुछ आइडियाज़ हैं, कुछ टर्म्स हैं। यदि आपके पास सिलेबस है तो ठीक है, नहीं है तो आप गूगल पे जाएं और U G C dot N I C dot in type करें, वहाँ से आपको इतिहास का सिलेबस मिल जाएगा। इतिहास का कोड है जीरो सिक्स। तो आप देखोगे कि ऊपर में ही सिलेबस के सबसे ऊपरी हिस्से पे इन्होंने बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को दिए हैं, बहुत सारे टर्म्स को दिए हैं, बहुत सारे आइडियाज़ को दिया है इन्होंने, और अक्सर इससे सवाल भी पूछ दिया जाता है एग्जाम में। तो हमने क्या किया है कि इस पर आठ लेक्चर तैयार किया है और यदि आप उन लेक्चर्स को नहीं देखे हैं तो आप चैनल के लिंक पे चले जाएं और वहां पे आपको प्लेलिस्ट में, वहां पे आपको वीडियोस वाले शेड्यूल में यह मिल जाएगा। आठ वीडियोस हैं, उस पर आठ लेक्चर मैंने दिए हैं और वह यदि आप कर लेते हैं तो आगे चीज़ों को समझने में ज़्यादा सहूलियत होगी। उसके बाद हम लोग बात कर रहे थे, मैंने बोला था कि हम लोग अपने तैयारी की शुरुआत एंशिएंट इंडिया से करेंगे और हमने बताया था कि एंशिएंट इंडिया टोटल तीन यूनिट को कवर करता है, यूनिट वन से लेकर के यूनिट थर्ड तक। तो हम लोग अभी यूनिट वन के बारे में बात कर रहे हैं, जिसमें आप देखोगे कि यूनिट वन में टोटल पाँच हिस्सों में इन्होंने सिलेबस को बांटा है। पहला इन्होंने बताया था आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज के बारे में, जो सोर्सेज हैं मुख्य तौर पे एंशिएंट इंडिया को पढ़ने के लिए, उन सारे के बारे में। उसके बाद इनने इन्होंने बात किया था stone age के बारे में। उसके बाद नियोलिथिक कल्चर, कैथो कैलकोलिथिक कल्चर, ठीक है, उसके बारे में बात किया था। उसके बाद इंडस, जिसको हड़प्पन सिविलाइजेशन कहते हैं आप। उसके बाद चौथा है जो इनका, वह है वैदिक एंड लेटर वैदिक पीरियड, ठीक है, वैदिक और उत्तर वैदिक सभ्यता।
उसके बाद पांचवा नंबर पे है expansion of state system, mahajanapada, monarchical and republican states, economical and social developments, emergence of second urbanisation in sixth century BC, ठीक है। उसके बाद है इमरजेंस ऑफ हेटेरोडॉक्स सेक्ट्स जैसे जैनिज्म, बुद्धिज्म और आजीवक संप्रदाय। तो मुख्य तौर पे यूनिट में यह पांच टॉपिक पढ़ना है, जिसमें हमने अभी तक एक टॉपिक को ख़त्म किया है सोर्सेज के बारे में, जिसमें हमने सोर्सेज पे तीन लेक्चर आपको दिए हैं। यदि आपने उन लेक्चर्स को नहीं देखा है तो वह लेक्चर्स भी आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप वहां से जा करके उसको देख सकते हो। पहले लेक्चर में बात किया था हमने आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज के बारे में, उसके बाद हमने बात किया था लिटरेरी सोर्सेज के बारे में, उसके बाद हमने बात किया था फॉरेन अकाउंट्स के बारे में, विदेशी वृत्तांत के बारे में, जिसमें मूल तौर पे जो अरब से लोग चल कर के आ रहे हैं, जो चीनी यात्री चल कर के आ रहे हैं, उसके साथ साथ जो रोम एवं यूनान से यात्री चल कर के आ रहे हैं, उनके द्वारा लिखे गए साहित्यों के बारे में, उनके द्वारा छोड़े गए वृत्तांत के बारे में हमने पढ़ाई किया था। तो आज हम लोग यूनिट यूनिट वन के ही दूसरे हिस्से में हैं, ठीक है। दूसरा हिस्सा हमारा क्या था, stone age से, और stone age का ही एक इम्पॉर्टेंट सेक्शन है। इससे सवाल आपसे तो पूछे कम जाते हैं, लेकिन यह इस इन चीज़ों को जब आप समझोगे तो आगे इतिहास समझने में ज़्यादा सहूलियत होगी, इसीलिए यह एक बैकग्राउंड के रूप में आपके लिए काम करेगा। तो आइए आज अब हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं ह्यूमन इवोल्यूशन की। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आप कलम और कॉपी उठा लें और आप हमारे साथ चीज़ों को लिखते चलेंगे ताकि आपका एक बेहतरीन नोट्स तैयार हो जाए, ताकि आपको एग्ज़ाम के समय में रिवीजन करने में सुविधा हो सके। और ध्यान रखिएगा, चीज़ों को लिखने से ज़्यादा समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि नोट्स आप बनाओगे तो वो कॉपी में ही रह जाएगा। एक बार यदि आप कॉन्सेप्ट को समझते हो तो आपके दिमाग में चला जाएगा और उसका फ़ायदा आपको डायरेक्ट एग्जामिनेशन हॉल में होगा। तो फिर आइए हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब देखो कि वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप यह ध्यान रखो कि थोड़ा सा बैकग्राउंड आप समझो कि ह्यूमन इवोल्यूशन कैसे हो रहा है। जब मानव जब पहली बार रह रहा था, आप देखोगे कि जब ज्योग्राफी पढ़ोगे, ज्योग्राफी मेरे पास तो स्पेस नहीं बचा, यदि आपके पास यहाँ दिख रहा है तो आप मान लो यह एक ग्लोब है, ठीक है, और ये जो बीच का हिस्सा है साढ़े तेईस डिग्री ऊपर नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ, यह बीच का जो हिस्सा है इसको उष्ण कटिबंध बोलते हैं, ठीक है। ज्योग्राफी यहाँ पे थोड़ा इसलिए आपको समझना है ताकि इसको आप समझ लोगे तब आगे चल कर के ह्यूमन इवोल्यूशन वाली चीज़ें आपको ज़्यादा समझ में आएगी। तो ये जो ऊपर का हिस्सा है इसको साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ बोलते हैं, जिसको कर्क रेखा आप बोलते हो, ठीक है। और नीचे का जो हिस्सा है साढ़े तेईस डिग्री साउथ, इसको मकर रेखा बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर्क रेखा को, और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन मकर रेखा को बोलते हैं आप अंग्रेजी में, ठीक है। तो इसके बीच का जो हिस्सा है, इसके बीच का जो लाइन है जो कि इक्वेटर है, विषुवत रेखा जिसको कहते हैं, तो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ से लेकर के साढ़े तेईस डिग्री साउथ के बीच का जो हिस्सा है उसे ज्योग्राफी में उष्ण कटिबंध कहा जाता है। और उष्ण कटिबंध का अर्थ यही है, उष्ण का शाब्दिक अर्थ होता है गर्म, ठीक है, गर्मी जहाँ पे सबसे ज़्यादा पड़ता हो। तो आप ध्यान रखना कि पूरे विश्व में, ठीक है, विश्व में जितने भी कंट्री हैं वो यदि इस रेखा के बीच में, यदि इतने से इतने डिग्री के बीच में यदि वो एग्जिस्ट करते हैं तो उनके पास गर्मी ज़्यादा पड़ेगा, ठीक है। और आप ध्यान रखना यह ज्योग्राफिकल कॉज है कि जहाँ पे गर्मी ज़्यादा पड़ेगा वहाँ पे बरसात भी ज़्यादा होगा, वहाँ पे पेड़ पौधे भी ज़्यादा होंगे। अब जहाँ पे बरसात ज़्यादा होगा वहाँ पे पेड़ पौधे ज़्यादा होंगे, तो जहाँ पे पेड़ पौधे ज़्यादा होंगे वहीं पे जंगल का विकास होगा। फिर जहाँ पे जंगल का विकास होगा वहीं पे जानवर रहेंगे, क्योंकि उनको रहने के लिए तो जंगल चाहिए, पेड़ पौधे चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, पानी चाहिए, इन तमाम चीज़ों। तो ये सारी चीज़ें आपको पृथ्वी के इस वाले हिस्से में ज़्यादा मिलेगी। जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे वैसे वैसे बर्फ़ बढ़ता जाएगा, ठंडक बढ़ती जाएगी, तो ऊपर में मानव के लिए एग्जिस्ट करना बहुत मुश्किल का काम है। तो शुरुआती दौर में यदि मानव का विकास होगा तो वो जंगल से ही होगा, और मैंने बताया कि जंगल का विकास वहीं पर होगा जहाँ पे बारिश ज़्यादा होगा, और बारिश वहीं पे ज़्यादा होगा जहाँ पे पेड़ पौधे ज़्यादा होंगे। और पेड़ पौधे, अब बारिश और पेड़ पौधे का संबंध दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना। जहाँ पे बारिश ज़्यादा होगा वहीं पे पेड़ पौधे भी ज़्यादा होंगे, तो जहाँ पे पेड़ पौधे होंगे वहीं पे मानव का विकास होगा, जंगल बनेगा तो जंगल में ही जानवर रहेंगे। अब चूंकि आपको पता होगा कि मानव का विकास जानवर से ही हो रहा है, यानी कि बंदर से हो रहा है, जिसको आप कपि कहते हैं, ठीक है, कपि के समूह में वो लोग रहते थे। तो यानी कि आपसे मान लो कि एक सवाल आ जाए, एकदम बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल कर दे, और आपसे कहा जाए कि मानव का विकास पृथ्वी के किस हिस्से से हुआ था, तो यह ग्लोब ऐसे दे दिया जाए और इस ग्लोब में आपको बताया जाए कि इसमें से कौन वाला हिस्सा है जहां से उनका विकास की शुरुआत होती है। तो आप एक चीज़ ध्यान रखना कि जंगल से शुरुआत हो रही है, और जंगल कहाँ पाया जाएगा सबसे ज़्यादा, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ से लेकर के साढ़े तेईस डिग्री साउथ वाले हिस्से के बीच में, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो जब यहाँ तक, यहाँ पे जंगल ज़्यादा होगा तो यहाँ पर पानी ज़्यादा होगा, तो पानी ज़्यादा जहाँ पे होगा दोस्तों तो वहाँ पे बायोडाइवर्सिटी होगा, डिफरेंट टाइप के जीव जंतु रहेंगे, ठीक है। तो उसी में से एक जानवर है उसका नाम है बंदर, और बंदर से ही आगे चल करके हम लोगों का डेवलपमेंट होगा। तो यहाँ तक, यहाँ तक यदि क्लियर है तो आगे आते हैं। अब देखो कि एक चीज़ सवाल आ जाए कि मानव का विकास किस कटिबंध वाले क्षेत्र में पहली बार हुआ, तो उष्ण कटिबंध वाले क्षेत्र में पहली बार हुआ, ठीक है, और डिग्री मैंने बता दिया। आगे आते हैं।
टाइम पीरियड मान लीजिए आपसे पूछा जाए तो आप कहोगे कि आज से साढ़े तीन अरब, ठीक है, साढ़े तीन अरब दो करोड़ वर्ष पूर्व, साढ़े तीन अरब, साढ़े तीन करोड़ से लेकर के दो करोड़ वर्ष पूर्व मानव का विकास होता है। कहाँ पे? उष्ण कटिबंध वाले हिस्से में, उष्ण कटिबंध वाले हिस्से में। और इसकी क्या-क्या विशेषता रहती है, आप देखोगे कि शुरुआती दौर में जब मानव का विकास हो रहा है तो वो लोग कपि के समूह में रहते हैं, ठीक है। कपि मैंने यहाँ पे लिखा है, आपसे सवाल इस तरीके के कई बार पूछे गए हैं कि शुरुआती दौर में मानव किस तरीके के ग्रुप में रहते थे और उस ग्रुप को क्या कहा जाता था, तो वो लोग कपि के समूह में रहा करते थे, ठीक है। अब ये टाइम पीरियड कब है? साढ़े तीन करोड़ से लेकर के दो करोड़ वर्ष पूर्व। अब देखो कि इनकी विशेषता क्या है, इनके क्या-क्या आप फीचर्स हैं, इनके क्या-क्या विशेषताएं हैं, वो देखना है कि जो उस दौर में जो मानव है उनकी बाहें, मतलब मानव ही नहीं आप उसको बंदर ही समझो, लेकिन हम लोग मानवीय विकास पढ़ रहे हैं इसलिए यहीं से मानव शब्द का इस्तेमाल हम लोग शुरू करेंगे। तो लंबी बाहें हैं उनकी, उसके बाद वो लोग लटकना जानते हैं, उछलना जानते हैं, उसके साथ साथ कूदना जानते हैं, ठीक है। अब देखो कि शुरुआती दौर में आप अभी भी बंदर को देखोगे तो वो लोग, अ, पेड़ पर, अ, एक तने से लेकर के एक स्टेम पे बैठे हुए हैं, तो वहाँ से उछल करके दोनों हाथ से ऐसे करके फिर दूसरे, अ, तने पे चले जाते हैं। तो ये जो है उनका पहला फीचर है, उनकी पहली विशेषता है। क्या विशेषता है? कि उनकी बाहें बहुत लंबी लंबी है। चलो ठीक है, तो उनकी बाहें क्या है? लंबी लंबी बाहें हैं, ठीक है। अब कोई भी व्यक्ति, कोई भी जानवर यदि उछलेगा अपनी बाहों के सहारे तो उसका बाह लंबा होना स्वाभाविक सी बात है। तो शुरुआती दौर में इनकी बाहें लंबी लंबी है और ये लोग लटकना बहुत जानते हैं, और ये लोग लटकना बहुत जानते हैं, ये लोग उछलना बहुत जानते हैं, ये लोग कूदना बहुत जानते हैं। पर धीरे धीरे क्या होगा कि क्लाइमेट में चेंजिंग आएगा, जलवायु में परिवर्तन आएगा, ठीक है। जब ज्योग्राफिकल काउजेज बदलेंगे तो क्लाइमेट में चेंजिंग आएगा, और जब क्लाइमेट बदलेगा तो सारी परिस्थितियाँ बदलेगी, जानवरों के हालात भी बदलेंगे। तो देखोगे कि जलवायु परिवर्तन जल्दी होता नहीं है। आप देखोगे ज्योग्राफी यदि आप पढ़ोगे तो दो परिवर्तन है, पहला जलवायु परिवर्तन, दूसरा मौसम परिवर्तन। तो मौसम परिवर्तन तो तीन महीने, चार महीने, छः महीने पे हो जाता है, लेकिन जलवायु परिवर्तन के लिए में करोड़ों साल लग जाते हैं, कभी-कभी सौ साल, दो सौ साल, तीन सौ साल, लाखों साल भी लग सकते हैं, पचास साल भी, कितने साल भी लग सकते हैं, उसका टाइम लिमिट नहीं है। एक लंबे फेज में जलवायु परिवर्तन होता है। तो आप देखोगे कि जब जलवायु का परिवर्तन होता है आगे, यानी क्लाइमेट जब बदलेगा तो वो लोग जंगल से बाहर की ओर निकलेंगे, ठीक है। पहले जंगल में रह रहे थे, अब जब जलवायु का परिवर्तन होगा तो जंगल से बाहर की ओर निकलेंगे और उनके अंदर बहुत सारा चेंजिंग आएगा। और चेंजिंग क्या क्या आएगा कि अब मानव जो है, जो पहले मानव रह रहा था कपि के समूह में, वह क्या करता है कि उपकरण का प्रयोग करना सीख जाता है। क्यों? क्योंकि इससे पहले stone age में उन्होंने कई तरह के टूल्स बनाए हैं और टूल, उसी टूल्स का ये लोग इस्तेमाल करेंगे। तो टूल्स का इस्तेमाल करना ये लोग यहाँ पर सीख जाते हैं। उसके साथ साथ सेमी इरेक्शन, ये बदलाव याद रखना कि जब वो लोग बाहर क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो उनके अंदर तीन तरह के बदलाव आ रहे हैं। कौन कौन बदलाव हैं? पहला, उपकरण का प्रयोग करना, टूल्स को वो लोग यूज करना सीख जाते हैं। दूसरी बात, सेमी इरेक्शन। सेमी का मतलब आधा होता है, इरेक्शन का मतलब खड़ा होना होता है। तो वो लोग अर्ध रूप से खड़े होने लगते हैं, पूरी तरीके से खड़े नहीं हो पाते हैं लेकिन आधा खड़ा हो जाते हैं। उसके बाद देखो कि उनके हाथ है, हाथ का यहाँ पर अर्थ है कि बंदर का अगला जो दो हिस्सा है जिसको हाथ के रूप में यहाँ पे सांकेतिक किया गया है, तो उनके अगले जो दो हाथ हैं वो पूर्णतः फ्री हो जाते हैं। तो जलवायु परिवर्तन के बाद तीन चीज़ें परिवर्तन आती है, कौन-कौन? पहला टूल्स का इस्तेमाल करना, दूसरा सेमी इरेक्शन मतलब आधा उठना आधा खड़ा होना, उसके बाद हाथों का फ्री हो जाना। ये तीन महत्वपूर्ण बदलाव हैं, इसको ध्यान रखिएगा। इसी के बेस पे आगे आ, बंदर का मानव के रूप में परिवर्तन होगा, इसी के बेस पे आगे डेवलपमेंट होगा। अब देखो कि जब अब वो लोग जंगल से बाहर निकलेंगे, ठीक है, तो जंगल से ऐसा नहीं कि सारे के सारे बंदर बाहर निकल गए, यदि ऐसा होता तो फिर आज बंदर प्रजाति ही नहीं होती। तो बंदरों का एक समूह था जो बाहर निकला जंगल से, कपियों का एक समूह था जो जंगल से बाहर की ओर निकला, और एक समूह था जो जंगल में ही रहना पसंद किया, ठीक है। तो जंगल से कुछ लोग बाहर निकले, कुछ बंदर बाहर निकले और वो बाहर निकल करके घास वाले मैदान में गए, ठीक है, घास वाले मैदान में गए, नदी के किनारे गए, पानी वाले हिस्से में गए। तो उन लोगों को कहा गया ऑस्ट्रेलोपिथेकस, ठीक है, जो जंगल से बाहर निकल करके हरे भरे घास वाले मैदान की तरफ आगे बढ़े उन्हें क्या कहा गया? ऑस्ट्रेलोपिथेकस। और यही इन्हीं को महाकपि कहा गया, ठीक है, इन्हीं को महाकपि कहा गया। और जो वर्ग, ठीक है, जो समूह जंगल में ही रह गया उस समूह को Ramapithecus बोला गया। तो आप ध्यान रखना, Ramapithecus पहले कपि के रूप में था, ठीक है, जब यह वर्गीकरण नहीं हुआ था तो सभी लोग कपि के समूह में थे। जब कपि जंगल से बाहर की ओर निकलता है तो एक, एक समूह है जंगल में रहता है उसको Ramapithecus कहते हो आप, और एक जो जंगल से बाहर निकलता है उसको ऑस्ट्रेलोपिथेकस कहते हो। इसको मुख्य तौर पे महाकपि वर्ग कहा जाता है क्योंकि यह कपि से अलग हो जाते हैं। अब आगे देखो, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं तो आगे चलते हैं हम लोग। अब देखो कि विश्व के अलग-अलग हिस्सों में इरेक्टस का आगमन होता है, ठीक है। अब इसी इसके कुछ देर बाद, यानी कि अब Ramapithecus के बाद, ऑस्ट्रेलोपिथेकस के बाद एक तीसरे मानव का विकास होगा जिसका नाम है होमो इरेक्टस बोलते हैं, इरेक्शन जिसमें। इसके लिए इसको इसीलिए बोला गया होमो इरेक्टस क्योंकि इनके अंदर इरेक्शन का विकास बहुत ज़्यादा होता है। इरेक्शन का अर्थ होता है खड़ा होना, जैसे अभी मैं खड़ा हूँ इसी को इरेक्शन बोला जाता है। तो अब क्या होगा कि तीसरा मानव का विकास होगा और पूरे दुनिया में ध्यान रखिएगा कि जितनी भी घटनाएं घट रही है भारत में नहीं घट रही है। आज के जिस भारत में आप लोग रहते हैं उस भारत में यह जितनी भी घटना है उसमें से कोई भी घटना भारत की नहीं है। तो विश्व के अलग हिस्सों में होमो इरेक्टस का यानी इरेक्शन का आगमन होता है और विश्व के अलग-अलग हिस्सों में जानवर अब खड़े होने, खड़े होने की शुरुआत कर देते हैं, वो लोग खड़े होकर चलने लगते हैं। देखो धीरे-धीरे कैसे विकास हो रहा है। पहले क्या हुआ था, उपकरण का प्रयोग कर रहे थे, हाथ फ्री हो गया था, आधा खड़ा हो रहे थे। उसके बाद जंगल से बाहर निकले, अब एक नए मानव का विकास हुआ, वो लोग सीधा खड़े होने लगे। तो देखो पहले से जो क्वालिटी चलती आ रही थी वो चलती रहेगी और नए नए क्वालिटी का डेवलपमेंट होगा, तो वो सारा चीज़ आप एक साथ जोड़ जोड़ करके लिखते चलना। आगे देखो, उसके बाद चौथे मानव का विकास होगा और उनका चौथा रूप है जिसको निएंडरथाल कहा जाता है। यह जर्मनी वाले हिस्से में होगा। हम लोग एक एक करके इसके विशेषता के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। अभी आप यहाँ समझो कि कौन-कौन, कौन-कौन से मानव आए। निएंडरथाल का विकास होगा और यह भी, यह क्या करेंगे कि यह उष्ण कटिबंध वाले हिस्से से निकल करके समशीतोष्ण कटिबंध की ओर बढ़ेंगे। अब फिर से मैं आपको ग्लोब की ओर ले चलता हूँ। देखो ऊपर का जो हिस्सा है इसको शीत कटिबंध कहते हैं और नीचे का भी जो हिस्सा है वह भी शीत कटिबंध है और इसके बीच का जो हिस्सा है इसी को समशीतोष्ण कहते हैं। समशीतोष्ण का मतलब है जहाँ पे उष्ण भी है और जहाँ पे शीत, शीत कटिबंध भी है, यानी कि जहाँ पे ठंडा भी पड़ता है और जहाँ पे गर्मी भी पड़ता है। तो अब ये जो मानव है निएंडरथाल मानव हैं, वह क्या कर रहे हैं कि उष्ण कटिबंध वाले हिस्से से, यानी यह साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ वाले हिस्से से निकलकर ऊपर की ओर बढ़ रहे हैं, समशीतोष्ण कटिबंध की ओर आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ से ऊपर की ओर और यहाँ से नीचे की ओर, ठीक है, कर्क रेखा से ऊपर और मकर रेखा से नीचे की ओर। यहाँ तक क्लियर है। अब ये लोग आगे बढ़ेंगे और वो जो आगे का जो हिस्सा है इधर बर्फबारी ज़्यादा पड़ता है, लेकिन वे लोग वहाँ पर भी एग्जिस्ट करने लगे हैं। अब अब आगे आते हैं हम लोग। उसके बाद लास्ट मानव का विकास होता है जो पांचवा स्टेज है जो हम लोग हैं अभी, उसका नाम है Homo Sapiens और ये लगभग आज से तीस हजार साल पहले इसकी शुरुआत हुई थी। तो आपसे पहला सवाल आ जाए कि आधुनिक मानव का साइंटिफिक नेम क्या है, तो आप बोलोगे Homo Sapiens है। और आज से कब शुरुआत हुई थी, तो आज से तीस हजार साल पहले इसकी शुरुआत हुई थी। इसी को आधुनिक मानव बोलते हैं, इसी को प्रज्ञ मानव भी बोलते हैं, इसी को क्रो मैग्नन भी बोला जाता है, ठीक है, ये उसके निक नेम है, ध्यान रखिएगा। इसी को क्रो मैग्नन भी बोला जाता है, इसी को चांसलेड ग्रिबाल्डी भी बोला जाता है, चांसलेड, चांसलेड ग्रिबाल्डी, ठीक है, क्लियर है।
अब आते हैं कि यह पांच मानव के बारे में मैंने बताया और यह पांचों मानव की क्या-क्या विशेषता थी उसके बारे में हम लोग एक एक करके डिटेल में चर्चा करेंगे, क्योंकि आपसे सवाल ऐसे ही पूछे जाते हैं कि निम्न में से Ramapithecus मानव का कौन सा गुण नहीं है, या निम्न में से कौन सा गुण मानव Ramapithecus का है, या ऑस्ट्रेलोपिथेकस समूह का है, या फिर होमो इरेक्टस का है, या फिर निएंडरथाल का है। तो सवाल कैसे पूछे जाते हैं, इन सारे चीज़ को ध्यान में रख कर के आप पढ़ाई करोगे तभी आपका एग्ज़ाम क्रैक होगा। आगे आते हैं, अब हम लोग बात करते हैं एक एक करके सबके बारे में बारी बारी से। तो सबसे पहले मैंने बताया था कि कपि से जंगल की ओर बढ़े, जंगल से जब दो हिस्सों में बटा, एक महाकपि और एक जंगल में ही रह गया। तो जंगल में जो रह गया उसको Ramapithecus बोला गया। तो Ramapithecus के बारे में पढ़ेंगे। अब देखो कि Ramapithecus की क्या-क्या विशेषता थी। पहली विशेषता इन्होंने कहा कि इनकी दांतें बहुत स्पष्ट दिखती थी, ठीक है, दांतें बहुत स्पष्ट दिखती थी और इन लोग का जबड़ा जो है बहुत चौड़ा होता था, ठीक है। जबड़ा का मतलब है ये वाला हिस्सा जिसको जबड़ा आप बोलते हो, ये बहुत चौड़ा होता था, ठीक है। और आप देखोगे कि नीचे और ऊपर का जबड़ा, नीचे और ऊपर का जबड़ा दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस था। तो ये सारी विशेषताएं हैं इनकी। पहली विशेषता क्या थी कि दांत स्पेशली दिखते थे, ठीक है, दांत उठा हुआ था, ऊंचा था, ठीक है। उसके बाद आप देखो कि नीचे और ऊपर का जबड़ा अलग-अलग था, दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस थे, दोनों में बहुत कम सिमिलरिटी थी। उसके बाद आते हैं तीसरे पे कि जबड़ा बहुत चौड़ा हुआ करता था। यह जो जबड़ा है यह इस तरीके से मान लो इतना चौड़ा हुआ करता था। तो ध्यान रखना ये तीन चार विशेषता है Ramapithecus की, और इसमें ज़्यादा कुछ आपको नहीं करना है। और ये कहाँ रह रहे हैं, यह जंगल में ही रह रहे हैं और इनको कपि समूह के नाम से भी जाना जाता है। और आप ध्यान रखोगे कि यदि मान लो यह सवाल आ जाए क्रमिक ऑर्डर में आ, लिखने के लिए कि मानव का विकास और चार पांच मानव जो हैं उन सब का नाम दे दे, तो सबसे पहले Ramapithecus आएंगे, ठीक है। तो इसलिए chronological order में, क्रमिक ऑर्डर में इसको आप लिख लेना, याद कर लेना, समझ लेना। आगे आते हैं, अब हमारे पास दूसरा मानव है, हमारे पास दूसरा मानव है ऑस्ट्रेलोपिथेकस, और इसको अफ्रीकेनस बोलते हैं, ठीक है। अफ्रीकेनस, अफ्रीकेनस इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसका विकास अफ्रीका में हो रहा है, ठीक है। इसके नाम के साथ इसीलिए अफ्रीका जुड़ा हुआ है, अफ्रीकेनस जुड़ा हुआ है। तो इसका पूरा नाम यदि मान लो पूछा जाए तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस अफ्रीकेनस, ठीक है। उसके बाद आते हैं कि इसकी क्या-क्या विशेषता थी। तो पहली विशेषता, इनका डेवलपमेंट मुख्य तौर पे अफ्रीका वाले हिस्से में हो रहा है। और आप देखोगे कि अफ्रीका पूरा का पूरा जंगल का हिस्सा है और वो उष्ण कटिबंध वाले हिस्से में पड़ता है। तो एक चीज़ ध्यान रखना, जितने भी मानव का विकास हो रहा है वो सभी के सभी उष्ण कटिबंध वाले हिस्से में हो रहा है।
आगे आते हैं। अब इनकी पहली विशेषता यह है कि इनका हाइट है बयालीस से लेकर के पचास इंच तक इनका हाइट है। अब ध्यान रखो, आज आप मतलब मानव का एवरेज हाइट पाँच फीट है इंडिया में। अब देखो उस समय जो है ऑस्ट्रेलोपिथेकस का हाइट है बयालीस से लेकर के पचास इंच, ठीक है। बयालीस से पचास इंच का क्या मतलब है, एक फीट में बारह इंच, तो आप जोड़ लो कि चार फीट समथिंग, यानी चार फीट दो इंच, ठीक है। चार फीट दो इंच मैक्सिमम हाइट है, बयालीस से लेकर के पचास इंच। इतना डीपली सवाल नहीं पूछा जाता है, लेकिन Ugc Net की आप तैयारी करते हो तो आपसे यह उम्मीद होती है कि आप चीज़ों को डिटेल में पढ़ें, क्योंकि आगे चल करके आप अध्यापक बनने वाले हैं, रिसर्च स्कॉलर बनने वाले हैं, इसलिए आप लिख लीजिएगा इसको। बयालीस से लेकर के पचास इंच। उसके साथ साथ वेट, वेट का मतलब वजन, उसका भार, तो वह है चालीस से लेकर के सत्तर पाउंड के बीच, ठीक है। चालीस से लेकर के सत्तर पाउंड के बीच इनका वजन हुआ करता था। उसके बाद दूसरे पॉइंट, तीसरे पॉइंट पे आते हैं, और तीसरा पॉइंट यह है कि ये लोग सीधा चलना प्रारंभ कर देते हैं, ठीक है, सीधा चलना प्रारंभ कर देते हैं। लेकिन ध्यान रखो कि सीधा तो चल रहे हैं, लेकिन कंप्लीट रूप से सीधा नहीं चलेंगे। क्यों? क्योंकि कंप्लीट रूप से सीधा वो लोग होमो इरेक्शन से, यानी होमो इरेक्टस से चलना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे सीधा चलना शुरू करने का अर्थ है कि पहले वाले यानी Ramapithecus की तुलना में ये लोग थोड़ा सीधा चल रहे हैं, थोड़े से खड़े होकर चल रहे हैं, ठीक है। उसके साथ साथ इनका पीठ मुड़ा हुआ है, ठीक है, यानी पीठ कैसे, पीठ ऐसे मान लो कि ऐसे चल रहे हैं तो ये तो पूरा सीधा नहीं हुआ ना, पीठ मुड़ा हुआ है। इसलिए ध्यान आपको रखना है कि यह कंप्लीट रूप से सीधा नहीं है, कंप्लीट रूप से सीधा होमो इरेक्टस वाला मानव होगा पहली बार, ठीक है। पीठ मुड़ेगा, मुड़ा हुआ है, उसके बाद जब पीठ मुड़ेगा तो स्वाभाविक सी बात है कमर झुका हुआ रहेगा। तो ये सारी विशेषता आप ऐसे कॉमन सेंस के आधार पर इनको याद कर सकते हो। तो जिसका पीठ मुड़ेगा उसका कमर भी झुकना है। उसके बाद इनका पैर छोटा होता था, ठीक है, पैर इनका छोटा होता था। उसके साथ साथ याद रखो मुंह थूथनदार, ठीक है, थूथनदार का अर्थ क्या है, थूथनदार ऐसे भी हमारे गांव में बोला जाता है थोथुना, मुंह वाले हिस्से को थोथुना बोलते हैं। तो जो थोथुना होता है ना, आप देखो कि Ramapithecus वाले का जो मुंह है, जबड़ा इसको बोलो ऐसे शुद्ध हिंदी में, तो इनका जबड़ा चौड़ा हुआ करता था, ठीक है। सेम चीज़ें इनके साथ भी है, इनका भी जो थूथन है, इनका भी जो जबड़ा है, इनका भी जो मुंह है, वह अभी भी Ramapithecus की तरह चौड़ा ही है। Ramapithecus के लिए यहाँ पे शब्द इस्तेमाल किया गया है कपि, यानी कपि की तरह अभी भी इनका जबड़ा, इनका थोथन, इनका मुंह, इनका थोथुना उतना ही चौड़ा है। आगे आते हैं, अब देखो कि दांत बाहर की ओर निकला हुआ है, ठीक है, दांत बाहर की ओर निकला हुआ है। ध्यान रखना कि यहाँ पर भी दांत बाहर की ओर निकला हुआ था तभी दांत दिखाई दे रहा था, तो सेम क्वालिटी अभी भी दिख रहा है कि दांत बाहर की ओर निकला हुआ है, नाक चौड़ी है, नाक चौड़ी है। ये सारा पॉइंट नोट डाउन करते रहना। नाक चौड़ी है। उसके बाद माथा जो है इनका, यानी माथा बोलते हैं कपाल क्षमता को, यानी उसको अंग्रेजी में आप पढ़ते हो तो लिख लेना क्रेनियल कैपेसिटी बोलते हैं अंग्रेजी में, ठीक है। तो इनकी कपाल क्षमता यानी मस्तिष्क की जो क्षमता है वह है 450 घन सेंटीमीटर, 450 सेंटीमीटर क्यूब, है ना, क्रेनियल कैपेसिटी मापा गया है। आगे आते हैं, अब इसके बारे में यह बात मैंने पहले ही बताया कि इनको प्राप्त किया गया है अफ्रीका से, और मान लो कि टाइम पूछ दिया जाए तो टाइम ध्यान रखना 50 लाख से लेकर साढ़े आठ लाख, ठीक है, 50 लाख से लेकर के साढ़े आठ लाख हजार वर्ष पुराना है, ठीक है। कितना, फिर से बोल रहा हूँ, 50 लाख से लेकर के साढ़े आठ लाख हजार वर्ष पुराना है। क्लियर है। अब आगे आते हैं हम लोग तीसरे मानव की ओर, और हमारा तीसरा मानव है जिसको आप होमो इरेक्टस बोलते हो, ठीक है। अब होमो इरेक्टस दो शब्दों से बना है, जैसे आप Homo Sapiens बोलते हो उसी तरीके से हम लोग होमो इरेक्टस बोल रहे हैं। तो होमो का अर्थ मानव से है, ह्यूमन से है, और इरेक्टस का अर्थ इरेक्शन से है, और इरेक्शन का एक शाब्दिक अर्थ होता है जिसका अर्थ है खड़ा होना, ठीक है। जैसे बच्चा धीरे धीरे लुढ़क कर चलता है, उसके बाद वो इरेक्ट होता है, उसके अंदर इरेक्शन की प्रक्रिया आती है और वह धीरे धीरे खड़ा होना शुरू करता है। तो उसी तरीके से मानव अभी तक लुढ़क रहा था, उछल कर एक द, एक डाली से दूसरे डाली जा रहा था। अब क्या करेगा कि अब ये लोग सीधा खड़ा होगा। अब देखो होमो इरेक्टस का शाब्दिक अर्थ आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा सवाल आपसे यह पूछा जाता है कि होमो इरेक्टस को और किस नाम से जाना जाता है, यानी उसका निक नेम, उसका दूसरा और क्या नाम है। तो दूसरा नाम है पीथेकेंथ्रोपस। फिर से सुनना, पीथेकेंथ्रोपस। यदि आपको क्लियर नहीं दिख रहा है आप जूम करके देख सकते हो, नहीं तो मैं बोल रहा हूँ पीथेकेंथ्रोपस, ठीक है, इसका दूसरा नाम है। उसके बाद देखो कि इसकी क्या-क्या फिर विशेषताएं हैं। पहली विशेषता इतनी देर से मैं बता रहा हूँ, पहली विशेषता क्या होगी कि अब ये लोग सीधा चलना शुरू कर देगा, ठीक है। अभी तक ये लोग झुक झुक करके चल रहा था, कमर झुका हुआ था, पीठ झुका हुआ था, ठीक है, दांतें निकली हुई थी, नाक चौड़ी थी। अब ये लोग क्या करेगा कि पहला क्वालिटी आएगा वह सीधा चलने का, ठीक है। अब ये लोग सीधा चलेगा। अब मान लो कि कोई व्यक्ति सीधा चलेगा तो दो तीन क्वालिटी आपको अपने आप क्लियर हो जाना चाहिए कि जब वो सीधा चलेगा इसका मतलब उसका पीठ बैकबोन सीधा हो जाएगा, फिर उसका कमर झुका हुआ नहीं रहेगा। तो दो तीन चीज़ें आपको खुद से समझनी है। आगे आते हैं, ये मैंने लिखा नहीं इसलिए इसलिए मैंने आपको समझा दिया था। आगे आता हूँ कि इन्होंने कहा कि विजन क्षमता, यानी कि वही कपाल क्षमता जिसको बोला अंग्रेजी में क्रेनियल कैपेसिटी, तो क्रेनियल कैपेसिटी इनकी आगे बढ़ गई क्योंकि ये लोग खड़े होंगे तो इनका दिमाग भी तेज होगा और इनकी कैपेसिटी जहाँ यहाँ पर कितनी थी 450 सेंटीमीटर क्यूब घन सेंटीमीटर, यहाँ आगे बढ़ करके कितना हो गया 775, 775 यानी 775 सेंटीमीटर क्यूब घन सेंटीमीटर इनकी क्रेनियल कैपेसिटी बढ़ गई। आगे आते हैं, हड्डी सीधा हो गया, तो ये तो कॉमन सेंस है। आप देखो कि आदमी यदि सीधा चलेगा तो हड्डी तो सीधा होगा, तभी तो सीधा चलेगा, तो हड्डी सीधा हो गया। उसके बाद माथा ढलवा हो गया, ठीक है, माथा ढलवा हो गया। जैसे हम लोग का माथा है ना ढलवा, इधर ये ऊंचा वाला हिस्सा है और आगे की ओर ढला हुआ है, तो ये चीज़ें कहाँ से आ रही है? ये होमो इरेक्टस मानव में ही पहली बार आ गई है, तो यहीं से यह चीज़ें चल करके हमारे पास आ रही है। माथा ढलवा हो गया। उसके बाद देखो हाइट में भी बढ़ोतरी हुई है। हाइट पहले कितना था? मैक्सिमम 50 इंच यानी 4 फीट 2 इंच। अब हाइट बढ़ करके कितना हो गया? 5 फीट। अभी भी हमारे यहाँ एवरेज हाइट 5 फीट 2 इंच 3 इंच इस तरीके से। तब देखो कि 5 फीट इनका हाइट बढ़ा है। तो कौन-कौन चीज़ें क्वालिटी आई? पहली क्वालिटी सीधा चलने की, दूसरी quality mental capacity, cranial capacity बढ़ा, कपाल क्षमता बढ़ा। तीसरी क्वालिटी क्या आई कि ये लोग, अ, अ, माथा इनका ढलवा हो गया, ठीक है, अब माथा ढलवा हुआ इसीलिए इनका क्रेनियल कैपेसिटी भी बढ़ा है। उसके बाद देखो कि 5 फीट हाइट इनका बढ़ा, ठीक है, यानी कि हाइट पहले कितना था? 4 फीट 2 इंच, अब उसमें बढ़ोतरी हो गया 10 इंच और वह 5 फीट हो गया। क्लियर है? आगे आते हैं। अब इसकी कुछ विशेषता है। यह जो मिली है या यानी होमो इरेक्टस जो मानव मिला है वह भारत वाले हिस्से से नहीं मिला है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, भारत में अभी इसके ऊपर जांच ही चल रहा है। भारत के जितने भी जो नृविज्ञानी एंथ्रोपोलॉजिस्ट, एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो होते हैं, जिसको बोलते हो आप नृविज्ञानी हिंदी में, एंथ्रोपोलॉजिस्ट, ठीक है, एंथ्रोपोलॉजिस्ट, अभी ये लोग क्या कर रहे हैं, अभी ये लोग खोज ही कर रहे हैं। भारत में अभी किसी तरीके का कोई प्रमाण नहीं मिला है। तो होमो इरेक्टस मानव जो पहली बार मिल रहे हैं वह अफ्रीका के हिस्से से मिल रहे हैं, और किस कटिबंध से? तो उष्ण कटिबंध से। उसके बाद दूसरी बात कि यह लोग यह एक साथ साथ कॉन्टेम्प्रेरी कई जगह से मिलेंगे। पहली बार अफ्रीका से मिल रहे हैं, कहाँ से? उष्ण कटिबंध वाले हिस्से से। दूसरी बात चीन से भी मिल रहे हैं, और चीन कहाँ पर है? समशीतोष्ण कटिबंध में, ठीक है। चीन कहाँ में पड़ता था? अभी भी पड़ता है समशीतोष्ण कटिबंध वाले हिस्से में। उसके बाद केनिया में एक झील है जिसका नाम है तुकीना झील, ठीक है। आपको दिख रहा है तो आप जूम करके देख लो, नहीं दिख रहा है तो नहीं तो लिख लो केनिया की तुकीना, तुकीना झील, ठीक है, T U K I N A lake, ठीक है। तीन जगह से ये लोग मिल रहे हैं, अफ्रीका, चीन और केनिया से, ठीक है। चीन समशीतोष्ण वाला इलाका, ठीक है, और अफ्रीका उष्णकटिबंध वाला इलाका। और आगे आते हैं, साथ ही साथ ये लोग फ्रांस से भी मिल रहे हैं, फ्रांस से भी इसके कुछ कुछ साक्ष्य मिल रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने बताया था कि उपकरण जो बनाए जा रहे थे, स्टोन के टूल्स बनाए जा रहे थे, उसके फ्रांस में एक तकनीक डेवलप हुआ था, पेरिस के निकट एक प्लेस था लवा लवाई, ठीक है, जिसको बोले थे कि लेवा लवाई टेक्निक है, वहीं से हम लोगों ने सीखा था। तो आप देखोगे कि फ्रांस से भी इसके प्रमाण मिल रहे हैं, किसके? होमो इरेक्टस मानव के।
अब इसका टाइम पीरियड है पंद्रह लाख वर्ष से लेकर के साढ़े सात लाख वर्ष पूर्व का, ठीक है। पंद्रह लाख वर्ष से लेकर के साढ़े सात लाख वर्ष पूर्व इसका प्रमाण मिल रहा है, ये लोग अस्तित्व में आ रहे हैं। अब आगे आते हैं हम लोग अगले मानव पे, ठीक है। और अगला हम लोग का मानव है निएंडरथाल, ठीक है, निएंडरथाल। ये लोग निएंडरथाल के बारे में अब कुछ कुछ जो पॉइंट हैं उसके बारे में हम लोग देखेंगे। अब देखो निएंडरथाल के बारे में सबसे पहला याद रखो कि इनका संबंध जर्मनी से है, ठीक है, जर्मनी वाले हिस्से से है। और एक सेकेंड, निएंडरथाल जो है जर्मनी वाले हिस्से से इनका संबंध है, ठीक है, पहला सवाल। दूसरी बात कि अब देखो इनके क्वालिटी के बारे में अब हम लोग बात करेंगे। पहला क्वालिटी है कि इनका जो माथा है यानी क्रेनियल कैपेसिटी, दिमाग जो है इनका, ब्रेन है, मस्तिष्क है, उसका साइज बढ़ जाता है, उसका साइज बड़ा हो जाता है। मान लो पहले छोटा था अब बड़ा हो गया, ठीक है। अब देखो कि ब्रेनियल कैपेसिटी बढ़ना शुरू कहाँ से हो रहा है, यहीं से, ऑस्ट्रेलोपिथेकस से फिर बढ़ा होमो इरेक्टस में। अब देखो कि यहाँ पे माथा का न केवल कैपेसिटी बढ़ा बल्कि माथा का साइज भी बढ़ गया, ठीक है। उसके बाद देखो कि ब्रेन कैपेसिटी भी बढ़ा और ब्रेन कैपेसिटी इतना बढ़ गया जितना आज के मानव का है ब्रेन कैपेसिटी। तो मान लो आपसे सवाल पूछ दिया जाए कि आधुनिक मानव के पास जितना क्रेनियल कैपेसिटी है, कपाल क्षमता है, मस्तिष्क क्षमता है, उतना ही क्षमता पीछे के किस मानव में था, तो निएंडरथाल वाले में, ठीक है। और यह जर्मनी वाले हिस्से में इसका डेवलपमेंट हुआ था। तो आते हैं अगले अब इसकी विशेषता पे। अगला विशेषता इसका गर्दन छोटा हो गया, ठीक है। आप देखोगे इसमें जितनी भी विशेषताएं मिलेगी वह आपको आधुनिक मानव में अभी भी देखने को मिलेगी। तो इसके गर्दन छोटे हो गए, चेहरा चौड़ा हो गया, ठीक है। उसके बाद इनका माथा भी चौड़ा हो गया, जैसे मैंने बताया कि हेड का इनका साइज लार्ज हो गया, बड़ा हो गया। उसके बाद ढलवा माथा, ठीक है, ढलवा माथा तो यहीं से चलता आ रहा था, कहाँ से, ऑस्ट्रेलोपिथेकस से। उसके बाद ये लोग क्या कह के झुक कर चला, ये कहता कि झुक करके चला करता था, माथा झुका करके। जब माथा बढ़ गया दोस्तों तो माथा बढ़ गया, क्रेनियल कैपेसिटी बढ़ गया, तो ये लोग झुक करके, सर झुका करके चलते थे, पीठ झुका करके नहीं, क्योंकि पीठ तो पहले ही खड़ा हो चुका है। तो ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना, सर झुका करके चलते थे। ऐसा बोला जाता है कि जो बड़े लोग होते हैं वो सर झुका के चलते हैं। इतना मेंटल कैपेसिटी बढ़ गया कि ये लोग सर झुका करके चलना शुरू कर दिए। अब देखो निएंडरथाल की इतनी सारी विशेषताएं थी। अब हम लोग बात करेंगे Homo Sapiens के बारे में, ठीक है, लास्ट का मानव यानी कि आधुनिक मानव, ठीक।
अब देखो कि आधुनिक मानव के बारे में कौन-कौन सी चीज़ें आपको याद रखनी है। पहला, इसके अंदर इसको आधुनिक मानव क्यों बोला गया? इसके अंदर दो महत्वपूर्ण शारीरिक लक्षण का विकास हुआ, दो फिजिकल इसके अंदर सिग्निफिकेंस आए जो बाकी के मानव से बिल्कुल अलग थे। क्या था? पहला, उभरी हुई ठोड़ी का विकास। ठोड़ी का अर्थ है ओठ, ठीक है, ठोड़ी, ठोड़ी है ना, ये ओठ जो है, तो उभरी हुई ओठ का विकास यहाँ पे हुआ। आप देखोगे कि आधुनिक मानव का जो ओठ है वो उभरा हुआ है, वो ऊपर की ओर है, ठीक है। और यह आजकल तो यह सुंदरता का प्रतीक भी माना जाता है। कई लोग जो बॉलीवुड के हमारे हीरो हीरोइन, स्पेशली हीरोइन जो अभिनेत्रियां हैं, इसको स्पेशली प्लास्टिक सर्जरी के माध्यम से ऐसे काम करवाती हैं खूबसूरती के लिए। दूसरी बात, पहली बात कि उभरी हुई ठोड़ी का विकास, दूसरा माथा के खोपड़ी में गोलाकार भाग का निर्माण, ठीक है। अब ये चीज़ें आप समझ में नहीं आ रही होगी आपकी खोपड़ी जो है, आपका दिमाग, उसके बीच का जो हिस्सा, यह हिस्सा जो है वह गोल होता है, है ना, तो इसी का डेवलपमेंट हुआ। माथा तो ढलवा है ही, पहले से चलता रहा था, अब ये खोपड़ी का जो हिस्सा है यहाँ पे गोल रूप का, गोलाकार आकृति का डेवलपमेंट हुआ, कहाँ? Homo Sapiens में, ठीक है। तो ये दो मुख्य विशेषता थी जिसके आधार पे इसको आधुनिक मानव की संज्ञा दी गई। और मैंने इसके बारे में नाम भी बताया था, दो नाम क्या-क्या बताया था। पहला बताया था एक, एक प्रज्ञ मानव बताया था, ठीक है, प्रज्ञ मानव बताया था, और हाँ प्रज्ञ मानव बताया था। चलो ठीक है, आगे आते हैं। यह दो डेवलपमेंट हुआ, इसी के कारण इसको मॉडर्न ह्यूमन कहा गया, आधुनिक मानव कहा गया। उसके बाद और कौन-कौन डेवलपमेंट हुआ? भू अस्थि का विकास हुआ, ठीक है, भू अस्थि का विकास हुआ। अस्थि का अर्थ यहाँ पर हड्डी से है, हड्डी, अस्थि को हड्डी ही बोलते हैं। उसके बाद स्कल टॉप बोन का, यानी स्कल का मतलब खोपड़ी होता है, खोपड़ी के ऊपरे वाले, ऊपरी वाले हिस्से में एक हड्डी का निर्माण हुआ, ठीक है, जो इसको कनेक्ट करता है गर्दन से बैकबोन को खोपड़ी से, ठीक है, ताकि यह खड़ा रह सके। क्योंकि पहले देखो कि माथा झुक करके चल रहा है, अब देखो कि यहाँ पर स्कल बोन, टॉप बोन एक इसको कनेक्ट करने के लिए बैक बोन से और स्कल बोन को कनेक्ट करने के लिए एक हड्डी का विकास होगा, तब मानव खड़े होकर के चलेगा, सर भी ऊपर करके चलेगा, ठीक है। तो स्कल टॉप बोन का विकास हुआ। अब इसमें देखो कि इसमें जो मूल रूप से इसमें जो प्रजातियां पाई जाती है, यह इनका तो तीन चार मुख्य तौर पे विशेषता था, बाकी तो विशेषताएं पहले से चलती ही आ रही थी। अब देखो कि इसमें याद, याद रखना कि इसकी कौन-कौन सी प्रजाति है। तो पहली प्रजाति है काकेशसी, नाम याद रखना काकेशसी, उसके बाद मंगोलॉइड और उसके बाद निग्रोइड, ठीक है। निग्रो जो अभी रहते हैं आ, अमेरिका में, अफ्रीका वगैरह वाले हिस्से में निग्रो अभी पाए जाते हैं, जो बिल्कुल ब्लैक होते हैं, ठीक है।
अब देखो कि Homo Sapiens के बारे में भी आपको बातें समझ में आ गई होंगी। अब हम लोग बात करते हैं कि Homo Sapiens के बारे में बात कर ली। अब देखो कि भारत में सारी तमाम चीज़ें चल रही थी, तो भारत के भी जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं ये लोग भी सर्च कर रहे थे कि भारत में भी कोई चीज़ें मिले, मानव को लेकर के कोई चीज़ प्रमाण वगैरह मिले, उसको लेकर के इन लोगों ने काफ़ी खोज भी किया, लेकिन इनको मिला नहीं। और भारत में पहली बार एक मिलता भी तो टाइम लिख लेना, एक करोड़ बीस लाख से लेकर के नब्बे लाख वर्ष पूर्व, ठीक है, एक साक्ष्य मिलता है और वह भी इलाहाबाद के आसपास मिलता है, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। वह पहली बार मिलता है, लेकिन उसके लिए भी जो दलील दिया गया, जो स्पष्ट प्रमाण चाहिए थे, वो प्रमाण उपलब्ध नहीं है भारत के पास, इसलिए भारत दावा करने में पीछे हट जा रहा है। आगे आगे याद करते, आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब देखो कि जब यह चीज़ें नहीं हुई तब भारत में जो लोग रह रहे थे, फिर यह सवाल उत्पन्न हुआ कि भारत में फिर लोग रह रहे थे वो कहाँ से आए, फिर भारत के मूलतः जो लोग रह रहे हैं कौन-कौन प्रजाति के हैं और विश्व के किस-किस हिस्से से चल करके आए हैं। तो याद रखना कि भारत आधुनिक जो मानव है उसका मुख्य प्रजाति आद्य ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति की है, ठीक है। आद्य ऑस्ट्रेलियाई, ऑस्ट्रेलिया वाले हिस्से में मानव का विकास हुआ था आधुनिक मानव का, और आज भी आधुनिक मानव के बहुत सारे लक्षण जो हैं, मैक्सिमम लक्षण उसका जो जुड़ाव दिखता है वो आद्य ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति से दिखता है। मान लो इस तरीके के सवाल आ जाएं कि आधुनिक मानव के अंदर जो प्रवृत्तियां पाई जाती है वो प्राचीन में किस मानव प्रजाति के अंतर्गत पाई जाती थी, तो आद्य ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति के अंतर्गत वो सारी की सारी विशेषताएं पाई जाती थी। अब आते हैं हम लोग, अब बात करते हैं कि जब भारत में इतने टाइप के लोग रह रहे हैं, आप देखो कि भारत में सबका अलग-अलग स्ट्रक्चर है, इसका मतलब है कि भारत में डिफरेंट टाइप के डिफरेंट प्रजाति के लोग रह रहे हैं। तो यदि इसके लिए जब सर्च किया गया, जब एंथ्रोपोलॉजिस्ट भारत के थे उन लोगों ने काफ़ी रिसर्च किया, तो पता चला कि भारत में टोटल चार प्रजाति के लोग रह रहे हैं, ठीक है, चार प्रजाति के लोग रह रहे हैं। और वो कौन-कौन चार प्रजाति हैं उसके बारे में अभी मैं आपको बताऊंगा, मैंने लिखा है, आप ध्यान से इसको भी देखना समझना, आपसे यह सवाल पूछा जा सकता है। आगे आओ, अब देखो कि भारत में मैंने बताया कि चार तरह के मानव का प्रजाति रह रहा है। पहला प्रजाति का नाम है, उसका नाम है निग्रेटो, ठीक है, निग्रेटो, इसी को निग्रोइड बोलते हैं, ठीक है, निग्रोइड इसी को बोलते हैं, इसी को बोलते हैं निग्रोटो प्रजाति। इसके बारे में क्या-क्या विशेषता है? इसके बारे में विशेषता यह है कि यह नाटा होता है, ठीक है। निग्रोटो प्रजाति के जो लोग होंगे, आप ध्यान से देख लीजिएगा, जहाँ भी समाज में चार तरह के लोग रह रहे हैं, चार प्रजाति के लोग रह रहे हैं, तो विशेषता के आधार पर आप उनको बता सकते हैं कि वह किस प्रजाति के हैं।
निग्रिटो क्या कैसे होंगे? नाटा होगा, उनका माथा गोल होगा। माथा का मतलब हेड है ना, सिर, तो उनका माथा गोल होगा। उसके बाद बच्चा जैसा दिखने वाला होगा। आप देखोगे कि अभी भी अफ्रीका के कई सारे जो अफ्रीका में मूल तौर पे जो लोग रह रहे हैं वो सारे के सारे इसी में निग्रिटो वाले हिस्से में आपको दिखेंगे। क्यों? क्योंकि वो लोग नाटे हैं, उनका माथा भी गोल है और बच्चों की तरह उनका फेस है, बच्चे की तरह वो लोग दिखते भी हैं। ठीक है, आगे आते हैं। दूसरी जो प्रजाति भारत में रहती है उसका नाम है आद्य ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति, जो कि आधुनिक मानव, जो कि आधुनिक मानव का विकास, ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं। तो आधुनिक मानव में सबसे ज़्यादा लक्षण इसी दोनों का मिलता है, किसका? निग्रिटो का और आद्य ऑस्ट्रेलियाई का। इसकी क्या क्या विशेषता है? इसके नाक चपटे हैं, इसके नाक चपटे हैं। उसके बाद काला कलूटा है, काला है मतलब इसका जो शरीर का रंग है वह काला है। उसके बाद मझोला कद का है, नाटा नहीं है बहुत ज़्यादा, ठीक है। जैसे आप देखोगे कि निग्रिटो नाटा था, लेकिन आध ऑस्ट्रेलियाई जो है वो नाटा नहीं है बहुत ज़्यादा, मंझोला कद के हैं। उसके बाद इनका सिर जो है, इनका हेड है वो लंबा है, ठीक है, इनका हेड लंबा है। अब आते हैं तीसरे प्रजाति पे, और तीसरा प्रजाति है जिसका नाम है काके शशि, ठीक है, काके शशि। उसमें क, इनमें क्या क्या विशेषताएं हैं? पहला, इनकी हाइट लंबी है, ठीक है, ये ऊंचे कद के हैं, ये इनका माथा जो है मध्यम है, ठीक है, बहुत बड़ा माथा नहीं है, मध्यम माथा है। उसके बाद लंबी नाक है, रोएदार शरीर है, रोएदार शरीर है, शरीर पे रोए हैं जो कि ब्राउन कलर के हैं, ठीक है, रोएदार शरीर हैं। तो यह तीन चार विशेषता है। उसके बाद लास्ट की जो प्रजाति भारत में पाई जाती है जिसको मंगोलॉइड प्रजाति बोलते हैं, और ये लोग कैसे होते हैं? मंगोलॉइड जो हैं वह नाटे हैं। कैसे हैं? नाटे हैं, पहली विशेषता। दूसरी विशेषता, इनकी माथा चौड़ा है, इनके नाक चपटे हैं और दरार जैसी आंखें हैं। आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि भारत में वैसे कौन प्रजाति के लोग हैं जिनके दरार जैसी आंखें होती हैं, तो वो कौन है? वो है मंगोलॉइड प्रजाति के लोग। अब इनके बारे में सवाल यहाँ से नहीं पूछ करके आपसे कैसे पूछा जाएगा वो मैं बता देता हूँ आपको। सवाल यह पूछा जाता है कि भारत के जो मूल निवासी हैं, भारत में जो पहले से लोग रह रहे हैं, वह किस प्रजाति के लोग हैं, यह ध्यान रखना, सवाल यहीं से पूछा जाएगा। तो भारत के मूल निवासी दो प्रजाति के हैं, एक तो निग्रोइड हैं, निग्रिटो हैं। दोनों में से कोई शब्द इस्तेमाल किया जाए तो आप ध्यान रखना दोनों एक ही है, निग्रिटो है, निग्रोइड है। और दूसरी जो प्रजाति है भारत की मूल निवासियों की वह है आद्य ऑस्ट्रेलियाई।
आदि ऑस्ट्रेलियाई, ठीक है, यहाँ से सवाल पूछा जाएगा। दूसरी बात कि जब आर्यन का इन्वेजन होता है, आर्य जब चल करके आते हैं मिडिल ईस्ट से, तो आर्यन किस प्रजाति के होते हैं, आपसे पूछा जाएगा कि भारत में आर्यों का जब आगमन हुआ तो आर्य किस प्रजाति के रहने वाले थे, ठीक है, मूलतः किस प्रजाति के हैं वो, तो उनके लिए बोला जाता है काके शशि, ठीक है, काके शशि। तो भारत में मूलतः दो वर्ग यही है, यह जो वर्ग है लगभग 80 से 85% के आसपास, और यह जो वर्ग है 10 से 12% के आसपास, और बचे खुचे 3 से 4% लोग हैं वह दूसरे प्रजाति के लोग हैं, और उस प्रजाति का नाम है मंगोलॉइड प्रजाति के हैं, मंगोलॉइड प्रजाति के हैं, ठीक है। मंगोल जो चंगेज खां जहाँ का रहने वाला था, जो मंगोल था, तो मंगोलॉइड प्रजाति के हैं, और इनको बोला जाता है कि नए प्रवासी। तो तीन सवाल आ सकते हैं, आर्यन किस प्रजाति के थे, तो काकेशस प्रजाति के। भारत के मूल निवासी किस प्रजाति के हैं, तो दो प्रजाति, निग्रोइड और आद्य ऑस्ट्रेलियाई। उसके बाद आपको यह पूछा जाए कि भारत में जो नए प्रवासी लोग हैं, जो भारत में नए रूप से आए बसने के लिए, जो भारत में रह गए, वह किस प्रजाति के हैं, तो उस प्रजाति का नाम है मंगोलॉइड प्रजाति के लोग हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, तो फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलो फिर क्लियर ही होगा। आगे आते हैं, कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद यह मानव का विकास की समस्या है भारत में, एक चैप्टर, उसको ख़त्म करेंगे। उसके बाद अगले चैप्टर की हम लोग शुरुआत करेंगे अगले वीडियो में। तो कुछ चीज़ें बची हुई है उसको भी आप देख लो। क्लास, क्लास थोड़ा लंबा हो जाता होगा मेरे ख्याल से, तो आप वीडियो को रोक करके दो हिस्सों में कर करके देख लेना। ऐसे एंशिएंट हिस्ट्री थोड़ा सा बोरिंग ही होता है, लेकिन मेरे ख्याल से आपको मज़ा आ रहा होगा, इसलिए आप ज़्यादा बोर होकर के मत पढ़ो इसे, मज़ा लेकर के पढ़ो इतिहास को, तभी चीज़ें समझ में आएंगी, एग्ज़ाम क्रैक कर पाओगे। बोर होकर के पढ़ोगे तो फिर बोर ही रह जाओगे जीवन भर, तो ध्यान रखना। अब आते हैं कि कुछ चीज़ें जो है, वो हमें लिखा नहीं था और क्योंकि स्पेस नहीं था तो उसको भी मैं लिख करके बता देता हूँ। पहला बात कि कहता है कि मानव के शारीरिक प्रारूपों का विकास, पहला विवरण जो उसका मिलता है इलाहाबाद के पास से, ठीक है। भारत में मानव का विकास का, ठीक है, प्लेस भारत में मैं लिख देता हूँ, भारत में मानव का विकास पहला जो प्रमाण मिल रहा है, यह मार्कर खत्म हो गया, तो पहला जो प्रमाण मिल रहा है इलाहाबाद के पास से, कहाँ से? इलाहाबाद के पास से। और इलाहाबाद के पास एक प्लेस है जिसका नाम है सराय नाहर राय, सराय नाहर राय। उसके बाद लिख लेना, उसके पास एक और जगह है जिसका नाम है बागाई खोर और लेखनिया, ठीक है, बागाई खोर। प्लेस का नाम एकदम जरूर याद रखना, प्लेस के नाम से ही सवाल पूछा जाता है। बगाई खोर और लेखनिया, ठीक है, यह तीन प्लेस है। और यहाँ से क्या मिलता है, यहाँ पे मध, यहाँ से मध्य पाषाण युग का, ठीक है, मध्य पाषाण युग का मानव का साक्ष्य मिलता है। कब का, किस काल का, मध्य पाषाण युग का। अब मैं पाषाण युग पढ़ाऊंगा, आगे चलना है तो उसमें हम लोग पढ़ेंगे पैलियोलिथिक एज के बारे में, ठीक है। उसमें पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक और नियोलिथिक तीन एज के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पाषाण युग को तीन हिस्सों में बांटा जाता है, तो उसके बारे में हम लोग अब पढ़ेंगे अगले लेक्चर में। तो फिलहाल ध्यान रखो कि सराय नाहर राय से, बागाई खोर से और लेखनिया से इलाहाबाद के पास यह तीनों हिस्सा है, यह तीनों प्लेस लोकेटेड है। और यहाँ से मानव का कंकाल, पहली बार मानव के बारे में कोई उपकरण मिलते हैं, मानव के कंकाल मिलते हैं, मानव से संबंधित साक्ष्य मिलता है। वह किस आ, समय का है, तो मध्य पाषाण युग का है, मेसोलिथिक एज का है। कब का है अंग्रेजी में बोलोगे तो मेसोलिथिक, ठीक है, मेसोलिथिक एज का है। आगे आते हैं और दूसरा जो अब इसके बारे में कुछ विशेषता है, कहता है कि इसके जो कंकाल हैं वह ऊंचे कद के हैं, ठीक है, ऊंचे कद के हैं, चपटी नाक है। विशेषता में यदि लिखना हो तो आप लिख सकते हो ऊंचा कद है, ठीक है, ऊंचा कद है, चपटा नाक है, ऊंचा कद है, चपटा नाक है। उसके बाद आप ये देख सकते हो एक और है चौड़ी मुंह, ठीक है, मुंह इसका चौड़ा है, मुंह इसका चौड़ा है, ठीक है। यह तीन विशेषता है, पहली, दूसरी और तीसरी, यह तीन विशेषताएं हैं। तो प्लेस का नाम, पीरियड का नाम याद रखोगे तो यह सारी चीज़ें मान लो इस तरीके से सवाल पूछा जाए तो आपको परेशानी नहीं होगा, मेरे ख्याल से होना भी नहीं चाहिए। आगे आते हैं कि इसमें कुछ और भी प्लेस हैं। एक इलाहाबाद के पास ही आगे जाओगे तो यूपी में एक प्लेस है जिसका नाम है मिर्ज़ापुर। वेब सीरीज तो देखे ही होगे। तो मिर्ज़ापुर में भी इसको, मिर्ज़ापुर में भी लेखनिया और बागाई खोर, ठीक है, वहाँ से भी कुछ साक्ष्य मिलते हैं। लेकिन अंतर यही है कि वहाँ के बारे में कहा जाता है कि मिर्ज़ापुर से जो साक्ष्य मिल रहा है वह बिंध जनजाति, ठीक है, बिंध की पहाड़ियों में पाए जाने वाले जनजातियों के पूर्वज के बारे में माना जाता है कि उनके पूर्वज का साक्ष्य है। और ठीक है, इसके बारे में यह भी माना जाता है कि यहाँ से जो लोग मिल रहे हैं वो मूल तौर पे नाटे हैं, है ना, मूल तौर पे नाटे हैं। और तीसरा पॉइंट याद रखना, राजस्थान से मिला है और राजस्थान में एक जगह है जिसका नाम है, राजस्थान राज्य में एक जगह है, एक जिला जिसका नाम है भीलवाड़ा। प्लेस का याद रखना नाम, राजस्थान में भीलवाड़ा जिला है और भीलवाड़ा जिला में एक प्लेस है जिसका नाम है बागोर।
ठीक है, क्या नाम है? बागोर। मेन सवाल आपसे पूछा जाएगा बागोर से, ठीक है, बागोर शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन ध्यान रखना कि एग्जामिनेशन जो एग्जामिनर है वह आपके सवाल को घुमा भी सकता है और वह आपसे यह पूछ दे कि बागोर भारत के किस राज्य में लोकेटेड है, तो राजस्थान में। फिर राजस्थान के किस जिले में लोकेटेड था, तो वह भीलवाड़ा वाले जिले में, ठीक है। तो बागोर से क्या प्रमाण मिला है? बागोर से भी मिला है क्या? आ, मानव कंकाल, ठीक है, मानव के बारे में, मानव, मानव से संबंधित, ठीक है, मानव से संबंधित साक्ष्य मिला है। और इसके बारे में भी यह बताया जा रहा है कि भीलवाड़ा और के बागोर से जो मानव का साक्ष्य मिला है, ठीक है, वह भी जो मिर्जापुर से जो साक्ष्य मिला था नाटा वाला, उसी की तरह हूबहू वैसा ही है, सेम क्वालिटी है, सारी चीज़ें वैसे ही मैच करती है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से यह चीज़ें भी क्लियर हो गई होगी। और आगे आते हैं, इसमें कुछ एक दो पॉइंट और है तो मैं उसको बता देता हूँ। चलो इसमें अब कुछ है नहीं, कुछ बचा ही नहीं है, ठीक है। चलो तो फिर इसको यहीं पे हम लोग ख़त्म करते हैं, है ना। तो वीडियो को ख़त्म करने से पहले यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने उन तमाम दोस्तों के साथ चैनल को शेयर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए जो Ugc Net की तैयारी कर रहे हैं इतिहास के साथ, उन्हें तो निश्चित तौर पर शेयर करें। उसके साथ साथ वैसे छात्र जो किसी भी कॉम्पिटिटिव examination की तैयारी कर रहे हैं और उनके सिलेबस में, उनके पाठ्यक्रम में यदि इतिहास को शामिल किया गया है तो उनके साथ भी वीडियो को शेयर कर सकते हैं। उसके साथ साथ वैसे छात्र जो Ugc Net की तैयारी किसी अलग विषय के साथ, किसी दूसरे विषय के साथ कर रहे हैं, जैसे उदाहरण के तौर पे पॉलिटिकल साइंस या किसी भी पेपर के साथ कर रहे हैं, तो वह हमारे साथ पेपर वन के लिए जुड़ सकते हैं। यहाँ पर उनको पेपर वन की संपूर्ण तैयारी करवाई जाएगी। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं दोस्तों। अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे और आप पढ़ करके आना, पैलियोलिथिक एज के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। पूरा पाषाणकालीन भारत के बारे में, पूरा पाषाणकालीन युग के बारे में बात करेंगे, उसमें कौन-कौन से साक्ष्य मिले हैं, कौन-कौन से अवशेष हैं और क्या-क्या उसके लिए पढ़ना है हमको ज़रूरी, जिससे सवाल पूछे जाते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।